नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand में कोरोना 500 के पार। Jharkhand में भी कोरोना के मामले लगातार बढ़ रहे हैं। कुछ दिनों के अंदर ही Jharkhand में कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या 500 के पार हो गई है। Jharkhand के स्वास्थ्य विभाग की ओर से गुरुवार रात जारी आंकड़ों के मुताबिक 24 घंटे में राज्य में कोरोना के इक्यासी नए कोरोना मामलों की पुष्टि हुई है। हालांकि 24 घंटे के अंदर 40 लोग कोरोना से रिकवर भी हुए हैं, जिसके बाद अब राज्य में कोरोना के कुल 511 एक्टिव मामले हैं। बता दें, Jharkhand में 24 घंटे में जिन जिलों में कोरोना के नए मामले की पुष्टि हुई है उनमें बोकारो, देवघर, धनबाद, पूर्वी सिंहभूम, गिरिडीह, हजारीबाग, खूंटी, कोडरमा, लातेहार, लोहरदगा, पलामू, Ranchi, सरायकेला, सिमडेगा और पश्चिमी सिंहभूम शामिल हैं। स्वास्थ्य विभाग के आंकड़े के मुताबिक पूर्वी सिंहभूम में उनतीस, सरायकेला में अठारह, सिमडेगा में दस, Ranchi में आठ, पलामू में तीन, देवघर, धनबाद व लोहरदगा में दो दो और बोकारो, गिरिडीह, हजारीबाग, खूंटी, कोडरमा, लातेहार और पश्चिमी सिंहभूम में एक एक कोरोना मामले की पुष्टि हुई है। Jharkhand में आज से एयर एम्बुलेंस की सुविधा शुरू, cm Hemant ने किया शुभारंभ। Jharkhand में आज से सरकार एयर एम्बुलेंस सेवा की शुरुआत कर रही है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के हाथों इस सेवा की शुरुआत हुई। गंभीर रूप से बीमार मरीजों को सस्ते दर पर यह सेवा मिलेगी। बता दें, राज्यवासियों को आज से एयर एम्बुलेंस की सेवा मिलने जा रही है। इस सेवा का शुभारंभ मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन करेंगे। नगर विमानन विभाग ने इस सेवा के लिए रेडबर्ड प्राइवेट लिमिटेड के साथ करार किया है। सबसे खास बात यह है कि सेवा काफ़ी किफ़ायती दर पर उपलब्ध कराई जा रही है। लोगों को साठ हज़ार रुपये तक की राहत इस सेवा से मिलने वाली है। बता दें, अगर आपको एयर एम्बुलेंस की ज़रूरत पड़ती है तो आप फ़ोन पर या फिर ईमेल के जरिए इसे पा सकते हैं। इसके लिए दो नंबर बयासी दस उनसठ चालीस तिहत्तर और जीरो छः सौ इक्यावन छियालीस पैंसठ पाँच सौ पंद्रह पर कॉल कर सकते हैं। Jharkhand में नई व्यवस्था लागू होने तक जेएसबीसीएल ही बेचेगा खुदरा शराब। Jharkhand के वैसे जिले जहां प्लेसमेंट एजेंसी के चयन की प्रक्रिया पूरी नहीं हो सकी है, वहां एक मई 2023 से Jharkhand राज्य बिवरेज कॉरपोरेशन द्वारा खुदरा दुकानों का संचालन किया जाएगा। गुरुवार को हुई कैबिनेट की बैठक में इस प्रस्ताव को मंजूरी मिली है। अधिकतम चार माह तक आपात व्यवस्था के अंतर्गत राजस्व हित में एक मई से जेएसबीसीएल को दैनिक पारिश्रमिक के रूप में दुकान सहायक विक्रेताओं की सेवा प्राप्त कर खुदरा उत्पाद दुकानों के संचालन के लिए प्राधिकृत करने संबंधी प्रस्ताव को मंजूरी दी गई। बता दें, Ranchi, पूर्वी सिंहभूम, धनबाद, बोकारो, पश्चिमी सिंहभूम, चाईबासा, हजारीबाग, रामगढ़, सरायकेला, खरसावां, कोडरमा, dumka, पाकुड़, जामताड़ा, साहेबगंज, गोड्डा, गुमला, सिमडेगा, लोहरदगा, खूंटी एवं चतरा जिलों में प्लेसमेंट एजेंसियों का चयन नहीं हो सका था।
पीएम मोदी ने लोहरदगा, बरहड़वा और गोड्डा में की एफएम रेडियो की शुरुआत। बरहड़वा, गोड्डा और लोहरदगा में प्रसार भारती आकाशवाणी एफएम ट्रांसमीटर का लोकार्पण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा ऑनलाइन किया गया। इस मौके पर ट्रांसमीटर सेंटर में राज्य के वित्त मंत्री doctor Rameshwar Oraon, DC doctor Bagmare Prasad Krishna, अनुमंडल पदाधिकारी अरविंद कुमार लाल सहित अन्य प्रशासनिक अधिकारी मौजूद थे। इस मौके पर वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा है कि रेडियो हमेशा से लोगों के सूचना का एक बेहतर माध्यम रहा है। वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा है कि मैं बचपन में रेडियो बजा कर लेकर घूमता रहता था और आज भी रेडियो का महत्व कम नहीं हुआ है। हमारे विधानसभा क्षेत्र में माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा एफएम ट्रांसमीटर का उद्घाटन किया जाना निश्चित रूप से गर्व की बात है और इसका लाभ हमारे सुदूरवर्ती ग्रामीण इलाकों में रहने वाले लोगों को मिलेगा। लोग सूचनाएँ सुनेंगे, मौसम की जानकारी लेंगे, सरकारी योजनाओं की जानकारी उन्हें मिलेगी, लोग विकास के पथ पर अग्रसर होंगे। नक्सलियों का कहर, आईडी की चपेट में आकर महिला की मौत। पश्चिमी सिंहभूम जिले के गोइलकेरा थाना क्षेत्र के अंतर्गत कोल्हान के जंगल के मारीदिरी के समीप नक्सलियों के द्वारा पुलिस जवानों को नुकसान पहुंचाने के उद्देश्य से लगाया गया आईडी बम ब्लास्ट हो गया है। इस ब्लास्ट में एक महिला की मौत हो गई। घटना शुक्रवार अहले सुबह की है। बता दें, ग्रामीणों के द्वारा घटना की जानकारी स्थानीय पुलिस प्रशासन को दी गई, लेकिन अब तक पुलिस घटनास्थल के लिए रवाना नहीं हुई थी। नक्सल प्रभावित क्षेत्र होने के कारण पुलिस पूरी सतर्कता बरतते हुए घटनास्थल के लिए सीआरपीएफ जवानों की टुकड़ी के साथ रवाना होगी। हालाँकि पुलिस प्रशासन की ओर से इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं की गई। गौरतलब है कि चाईबासा में बीते 11 जनवरी से जारी नक्सल विरोधी अभियान के मद्देनजर नक्सली इस तरह की घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं। लोहरदगा में आदिवासी नाबालिग संग दुष्कर्मियों ने की दरिंदगी। लोहरदगा जिले के कुड्डू थाना क्षेत्र में एक आदिवासी नाबालिग के साथ सामूहिक दुष्कर्म की घटना हुई है। सामूहिक दुष्कर्म की घटना से नाबालिग की स्थिति बेहद ही खराब हो गई थी, जिसके बाद उसे इलाज के लिए कुड्डू सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र लाया गया, जहां से उसे सदर अस्पताल लोहरदगा भेज दिया गया। सदर अस्पताल लोहरदगा में प्राथमिक उपचार के बाद नाबालिग की गंभीर स्थिति को देखते हुए बेहतर इलाज के लिए रिम्स रेफर कर दिया गया, जहाँ पर नाबालिग का इलाज चल रहा है। बता दें, घटना में शामिल दो आरोपितों को पुलिस ने त्वरित कार्रवाई कर गिरफ्तार कर लिया है। यह घटना गुरुवार देर शाम की है। बताया जा रहा है कि कुड्डू थाना क्षेत्र के एक गांव में नाबालिग अपने चाचा के घर में विवाह समारोह में गई हुई थी, जहां पर आरोपित नसीम खान और मकसूद पवरिया भी पहुंचे थे। इसी दौरान दोनों आरोपितों ने किसी प्रकार से नाबालिग को घर से लगभग 200 मीटर की दूरी पर खेत में ले गए, जहां पर उसके साथ सामूहिक दुष्कर्म की घटना को अंजाम दिया। डिले पेमेंट सरचार्ज और वन टाइम सेटलमेंट स्कीम से मिलेगा लाभ। राजधानी Ranchi में बिजली बिल की डीपीएस माफी व वन टाइम सेटलमेंट स्कीम का लाभ दिलाने के लिए कई स्थानों पर कैंप लगेगा। एक कैंप केवल आज और कल तक ही लगेगा। यह जानकारी Ranchi area board GM PK Srivastava ने दी है।
उन्होंने बताया कि इस योजना का लाभ अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाने के लिए जेबीवीएनएल खुद उपभोक्ताओं के पास जा रहा है। कैंप के जरिए उपभोक्ता अपना बकाया एक बार में जमा करते हैं तो उनका डीपीएस पूरा तरह माफ हो जाएगा। अगर कोई उपभोक्ता एक निश्चित समय सीमा के भीतर बिजली बिल का भुगतान नहीं करता है तो उसे कुल बिल का डेढ़ फीसदी डिले पेमेंट सरचार्ज के तौर पर भुगतान करना होता है। लेकिन अगर समय पर बिजली बिल मुहैया कराने में राज्य बिजली वितरण निगम असफल रहता है तो डिले पेमेंट सरचार्ज की वसूली नहीं कर सकेगा। Jharkhand में तेजी से हो रहा है लंबित मामलों का निपटारा। राज्य में लंबित केस के निपटारे के लिए अक्टूबर 2023 से विशेष अभियान चलाया जा रहा था, जिसका असर दिख रहा है। बता दें, छह माह में ही कुल 24 जिलों में पाँच साल पुराने लंबित सैंतीस सौ मामलों में से चौंतीस सौ केस को निपटा कर दिया गया है। गुरुवार को पुलिस मुख्यालय में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से एडीजी संजय आनंदराव लाटकर ने पाँच साल पुराने लंबित मामलों की समीक्षा की, जिसमें उक्त बातें सामने आई। अभी भी पाँच साल पुराने लंबित बहत्तर केस Ranchi के, धनबाद व हजारीबाग के बीस बाईस केस लंबित हैं। अन्य कुछ जिलों का आंकड़ा दस से कम बताया जा रहा है। वहीं कोडरमा में एक भी मामला लंबित नहीं है। बच्चे को अच्छे कोचिंग में खेल का प्रशिक्षण दिला रहे हैं अभिभावक। खेल के प्रति लोगों की सोच अब बदलती जा रही है। यही वजह है कि पढ़ाई के साथ साथ खेल के क्षेत्र में भी लोग अपने बच्चों को आगे बढ़ा रहे हैं। तीन साल की छोटी उम्र में ही लोग अपने बच्चों को अच्छे से अच्छे कोचिंग में विभिन्न खेलों का प्रशिक्षण दिला रहे हैं। अभिभावक बच्चों को रोजाना दो से तीन घंटे प्रैक्टिस के लिए कोचिंग सेंटर लेकर जाते हैं। इतना ही नहीं, टूर्नामेंट के लिए दूसरे राज्य भी लेकर जाते हैं। अभिभावकों का कहना है कि जब तक बच्चे खेलेंगे नहीं तो वे फिट कैसे रहेंगे। खेल से शारीरिक व मानसिक दोनों विकास होता है, इसलिए खेल जरूरी है। Jharkhand के कस्तूरबा विद्यालयों में दो सौ पैंसठ शिक्षिकाओं की होगी भर्ती। Jharkhand के कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालयों में एक महीने में दो सौ पैंसठ शिक्षिकाएं बहाल होंगी। इन स्कूलों में शिक्षिकाओं की नियुक्ति की प्रक्रिया जारी है। इसके आवेदन भी लिए जा चुके हैं। बता दें, कुछ की नियुक्ति भी हो चुकी है, लेकिन अधिकांश जिलों में नियुक्ति प्रक्रिया पूरी नहीं हो सकी है। शिक्षा विभाग ने सभी जिलों को एक महीने के अंदर सारी प्रक्रियाएं पूरी करने का निर्देश दिया है। शिक्षा सचिव के रवि कुमार ने सभी जिलों को निर्देश दिया है कि पूर्व निर्देश के बाद भी अब तक जिलों में कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालयों में शिक्षिकाओं की नियुक्ति पूरी नहीं की जा सकी। इससे पठन पाठन में छात्र छात्राओं को काफ़ी परेशानी हो रही है। जिलों में शिक्षिकाओं के चयन के लिए आवेदन लिए जा चुके हैं, लेकिन आवेदनों की जाँच में काफ़ी समय लग रहा है। म्यूचुअल फंड में निवेश मामले में बढ़ी Ranchi के लोगों की रुचि। समय बदल रहा है, लिहाजा बचत के तरीके भी बदल रहे हैं। लोग म्यूचुअल फंड में जमकर निवेश कर रहे हैं। यही कारण है कि म्यूचुअल फंड निवेश में Ranchi, जमशेदपुर और धनबाद की रैंकिंग में सुधार हुआ है।
Association of mutual fund in India ने मार्च 2023 की रैंकिंग सूची जारी की है। इसके अनुसार म्यूचुअल फंड में निवेश के मामले में मार्च 2022 में देश के कुल 100 शहरों में Ranchi 26वें स्थान पर था, जबकि मार्च 2023 में यह 24वें स्थान पर पहुँच गया है। इसी प्रकार जमशेदपुर एक साल में सत्ताईसवें से पच्चीसवें पायदान और धनबाद पैंतालीसवें स्थान से पैंतीसवें स्थान पर पहुँच गया। इधर बिहार की राजधानी पटना अठारहवें से सोलहवें स्थान पर है। वहीं मुंबई पहले और दिल्ली दूसरे, बेंगलुरु तीसरे, पुणे चौथे और कोलकाता पाँचवें स्थान पर है। राजस्थान में बंधक बनी युवती हुई मुक्त। Ranchi के चान्हो से मानव तस्करों के चंगुल में फंसी युवती को पुलिस ने राजस्थान से बरामद कर लिया है। तस्करों ने युवती को डेढ़ लाख रुपए में बेच दिया था। राजधानी के चान्हो इलाके की रहने वाली 18 वर्षीय युवती को राजस्थान से मुक्त करवा लिया गया है। Ranchi में सक्रिय मानव तस्करों ने बेहतर नौकरी देने का झांसा देकर युवती को राजस्थान में रहने वाले एक व्यक्ति के हाथों डेढ़ लाख रुपए में बेच दिया था। Ranchi पुलिस की एक टीम युवती के रेस्क्यू के लिए तीन दिनों से राजस्थान में कैंप कर रही थी। बता दें, लड़की के गायब होने को लेकर Ranchi के कोतवाली थाना में स्थित एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग यूनिट में प्राथमिकी दर्ज कराई गई थी, जिसके बाद पुलिस की एक टीम राजस्थान जाकर युवती की तलाश कर रही थी। Ranchi पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग यूनिट की टीम ने युवती को सुरक्षित रेस्क्यू कर लिया है। धन्यवाद।